हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? आपका मोस्ट welcome है हमारे चैनल पे। My name is Abhijeet Mishra, I am your G educator और आज हम बात करेंगे अपने 10 September current affairs की। सबसे पहले गाइस, मेंटोरशिप प्रोग्राम के बारे में आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट एक व्यवस्था हम आपको देना है, सिस्टम देना है। इस नंबर पे कॉल करिए और अपनी प्रिपरेशन को एक अच्छा सा एज दीजिए, because आप इस नंबर पे कॉल करेंगे तो ये नंबर रिसीव होगा मेंटर्स के द्वारा। ये मेंटर्स ऑलरेडी एग्जाम में सिलेक्टेड हैं जो कि आपको स्ट्रेटजी बनाने में हेल्प कर सकते हैं। आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं गाइस, तो ये पूरा इंडेक्स आपके सामने है। हम लोग, अ, रिपोर्ट और indices, appointment, banking, financial news, national news, state level news, summit conference meeting, हम इन सब की बात करने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले गाइस, कल जो मैंने आपको होमवर्क दिया था उसकी बात कर लेते हैं। मैंने आपसे पूछा था कि NABARD organises digital Chaupal on its 39 foundation day, क्योंकि गाइस नाबार्ड का एस्टेब्लिशमेंट 12 जुलाई, 12 जुलाई 1982 को हुआ था, ठीक है। तो इस बार 12 जुलाई को नाबार्ड ने अपना उनतालीसवां फाउंडेशन डे सेलिब्रेट किया और कौन-कौन सी अनाउंसमेंट की है उसके बारे में बात कर लें। तो नाबार्ड ने जो, अ, ये थर्टी नाइन्थ फाउंडेशन डे पे जो डिजिटल चौपाल था उसमें अनाउंसमेंट किया 5000 करोड़ रुपए का refinance scheme for bank and financial institution. तो बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को 5000 करोड़ रुपए का रीफाइनेंस करेगा नाबार्ड। रीफाइनेंस का मतलब लोन देगा, ठीक है। क्यों देगा? 2150 watershed development project, 2150 watershed development project. जितना भी डेटा मैं बोल्ड कर रहा हूं वो सब आपको लर्न करना है, ठीक है। और ये जो रीफाइनेंस फैसिलिटीज है वो 3 साल के लिए रहेगी, मतलब 2020-21 से लेके 2022-23 तक रहेगी, ठीक है। तो एक जितना मैंने बोल्ड किया वो सारी इंफॉर्मेशन आपको लर्न करनी है। उसके बाद आगे बढ़े, इसके अलावा द इंस्टीट्यूशन मतलब नाबार्ड को बोल रहे हैं, the NABARD also announce another 5000 crore rupees for the turning primary agriculture credit societies into multi service centre. Guys, uh, क्या आप लोग को प्राइमरी, uh, क्रेडिट सोसाइटी के बारे में पता है? आप कोऑपरेटिव बैंक जानते हो ना? तो कोऑपरेटिव बैंक 3 तरह से काम करते हैं। स्टेट लेवल पे state cooperative bank, district level पे सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक, और गांव के लेवल पे, गांव के लेवल पे इसे हम क्या बोलते हैं? एग्रीकल्चर सोसाइटीज बोलते हैं। तो इन सोसाइटीज को अब प्रॉपर और, और ज्यादा इनको मतलब सर्विसेज मिलेंगी और ये मल्टी सर्विस सेंटर में कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो नाबार्ड का टारगेट है कि, अ, फाइनेंशियल ईयर 21 की बात करें तो 5000 प्राइमरी सोसाइटीज को अपग्रेड किया जाएगा। उसके बाद 15,000 इन फाइनेंशियल ईयर 22 और 15,000 इन फाइनेंशियल ईयर 23। तो पहले फेज में 5000, सेकंड फेज में 15,000 और थर्ड फेज में 15,000 ये जो आपके सोसाइटीज हैं इनको मल्टी, अ, सर्विस सेंटर में कन्वर्ट किया जाएगा। ये सारी न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो भी मैं आपको स्टार्टिंग में पढ़ाता हूं एग्जाम में क्वेश्चन आने के पूरे पूरे उम्मीद होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, और मेरे क्वेश्चंस आपके आंसर। मेरा पहला क्वेश्चन आपसे है कि household social consumption education in India as part of the seventy fifth round of the national sample survey, जो कल हमने बात की थी, आपसे पूछा गया कि which state has emerged as the least literate state in the country, और अगर आपको इसका परसेंटेज पता हो तो वो भी एक्सप्लेन, मतलब कमेंट कर दीजिएगा। Least literate state in the country, सबसे ज्यादा लिटरेट तो केरला है, और सबसे लीस्ट लिटरेट कौन है तो वो है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश, हाँ खुश रहो भैया, खुश रहो आशीष, खुश रहो। इसका आंसर क्या होगा? इसका answer Andhra Pradesh, option number A हो जाएगा। ठीक है, मैंने आपसे क्या बोला है गाइस कि आपको कमेंट करना है इसका परसेंटेज भी अगर आपको याद है। सोनम चौधरी बोल रही है 66.4%। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं। What is the overall literacy rate in the country? What is the overall literacy rate in the country? Overall, overall आपसे पूछा गया है, पांच ऑप्शन आपके पास है। What is the answer? हमारा आंसर क्या होगा? It is very very important concept session, याद रखिएगा। और बात करते हैं आंसर की। आंसर इज 77.4%। 77.4% जो है ये हमारे देश में लिटरेसी रेट अभी चल रहा है। ठीक है, आगे बढ़े, next question, what is the literacy rate in the percentage in Kerala? तो केरला की बात करें सबसे ज्यादा लिटरेट स्टेट, यहां पर लिटरेसी रेट कितना है ये आपसे पूछा गया और इसका आंसर आपको देना। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा 96.2%, option number B. 96.2% option number B is right answer. Next question, what is the female literacy rate at national level? तो अभी हमने बात की गाइस कि हमारे देश में 77.4% लिटरेसी रेट है, जिसमें मेल भी है फीमेल भी है, और मैंने कल आपको पढ़ाया था कि मेल और फीमेल के बीच में करीब 14% का गैप है। तो आपसे यहां पर फीमेल के बारे में पूछा गया, उसका आंसर दीजिएगा। तो फीमेल की बात करें तो अकेले फीमेल का जो लिटरेसी रेट है वो कितना है? 70.3%, option number C. Next question, who among the following has been appointed as the next high commissioner of India to Jamaica? India का नया हाई कमिश्नर जमैका में कौन बन जाएगा, ये आपसे पूछा गया है। We have five option, what is the answer? और आंसर की बात करें तो इनका आंसर, इनका नाम क्या है? इनका नाम है R Masakui, option number D. R Masakui, option number D is right answer. Next question, what is the capital of Jamaica? Currency capital कल मैंने आपको पढ़ाया था। जमैका की कैपिटल क्या है? तो जमैका की कैपिटल की बात करें तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा Kingston, option number D is right answer. Next point, the Advertising Standard Council of India has named this person as its new secretary general. She is lady, कल हम लोग बात कर चुके हैं। तो एडवर्टाइजिंग स्टैंडर्ड काउंसिल ने किसे अपना नया सेक्रेटरी जनरल के तौर पे अपॉइंट किया है? पांच ऑप्शन आपके पास है। इसका आंसर क्या होगा? सोनाली कपूर या सोनम कपूर या माधुरी कपूर या लक्ष्मी कपूर या मनीषा कपूर। और इसका आंसर होगा Manisha Kapoor, option, option number five is right answer. Next question, according to the latest growth forecast of the Fitch rating, what is the GDP growth rate estimated for India in the financial year 21? तो इसी करंट वित्तीय वर्ष के लिए फिच ने हमारे देश की ग्रोथ रेट को कितना प्रोजेक्ट किया है, ये आपसे पूछा गया है। माइनस में इसका आंसर होगा। आंसर क्या होगा? Answer is minus ten point five percent, option number C. Minus ten point five percent, option number C is right answer. Palak बेटा, माइनस टेन पॉइंट एट परसेंट किसने बोला आपसे?
Next question, what is the global GDP growth forecast? अभी फिच की बात करें गाइस तो फिच ने अपनी एक रिपोर्ट निकाली, रिपोर्ट का नाम था ग्लोबल इकोनॉमिक आउटलुक, जिसमें इसने इंडिया की ग्रोथ रेट बताई और पूरे वर्ल्ड की भी ग्लोबल ग्रोथ रेट बताई है, तो वो भी आप जरा बता दीजिएगा। कल ये पॉइंट हमारे current affairs में नहीं था, तो इसे ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आज इसे आपको लर्न करना है, ठीक है। और इसका आंसर हो जाएगा minus four point four percent, option number B. Global economy की बात कर रहे हैं, minus four point four percent. Next question, India rating ने क्या बोला है भाई? इंडिया रेटिंग ने हमारे वित्तीय वर्ष के लिए इस, इस फाइनेंशियल ईयर के लिए जीडीपी ग्रोथ रेट कितनी बोली है, हम इंडिया रेटिंग्स की बात कर रहे हैं। और अगर इंडिया रेटिंग्स की बात करें तो क्या इसका आंसर होगा? अमितेश जी गुड मॉर्निंग, टाइम से आइए, सेवन एम पे टाइम आना होता है। इसका आंसर होगा minus eleven point eight percent, option number E, minus eleven point eight percent. Next question, which global institution has approved 82 million dollar for the implementation of the Himachal Pradesh state road transformation project? 82 million dollar, 82 million dollar याद रख लीजिएगा, आपको तो आंसर पता ही है, कल हमने पढ़ा था। तो वर्ल्ड बैंक और Himachal Pradesh 82 million dollar for the Himachal Pradesh state road transformation project, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Which bank launch a signature Visa debit card for the high net worth individuals? तो किस बैंक ने एच एन आई के लिए signature Visa debit card launch किया है? कल हमने इस पर बात की थी, इसके लिमिटेशंस की बात हमने की थी, और इसका आंसर क्या हो जाएगा? Bank of India, option number E is right answer. Bank of India headquarter Mumbai में है इसका, ठीक है। The Patrika Gate has been inaugurated in which city by the PM Narendra Modi recently? Patrika Gate PM Modi ji ने किस शहर में इसका उद्घाटन किया? तो आपको यह भी पता है, सिंपल क्वेश्चन है, Jaipur, option number C is right answer. Next point, next point, Atal Innovation Mission has tied up with which company to provide robust support to innovators and startup in the AIM portfolio? हम लोग कल बात कर चुके हैं कि हमारे देश में स्टार्टअप इकोसिस्टम को इंक्रीज करने के लिए अटल इनोवेशन मिशन ने इस कंपनी के साथ एक टाई अप किया, मतलब पार्टनरशिप की। और वो कंपनी कौन सी थी? वो company Freshwork Incorporation, option number A is right answer. Next question, with which of the following countries India and US has collaborated to develop 5G tech, to develop 5G technology? कल बात की थी हमने यूएस, इंडिया और Israel. Option number C is right answer. Next question, a powerful typhoon, नाम, नाम है Haishen, damage building, flooded road and knocked out power to thousand of homes in which country? कहने का मतलब सिंपल लैंग्वेज में कि भैया ये जो तूफान था हैजेन, ये किस कंट्री पर इंपैक्ट किया? तो कल हम लोग पढ़ चुके हैं, answer South Korea, option number C is right answer. Next point, India और Bangladesh have agreed to hold which edition of the meeting of the Joint Consultative Commission later this month? हम लोगों ने कल भी इस पर बात की थी, क्या इसका आंसर होना चाहिए? इस पांच ऑप्शन हमारे पास हैं। तो इंडिया और बांग्लादेश जो है वो joint consultative commission meeting held करेंगे और ये छठवां एडिशन होगा, ऑप्शन नंबर सी, पांचवां दिल्ली में हुआ था last year. Next question, who launch the first virtual buyer seller meeting? First virtual, virtual buyer seller meeting कल हमने ये भी पढ़ा था। इसका आंसर क्या था? इसका आंसर था आपका GJEPC।
Gems and Jewellery Export Promotion Council. Option number D is right answer, है ना। Next question, which state government release the electronic and hardware manufacturing policy? Electronic and hardware manufacture manufacturing policy launch करने वाला हमारे देश का कौन सा स्टेट है, ये आपसे पूछा गया, कल हम लोग बात कर चुके हैं। और इसका आंसर होगा क्या? Tamil Nadu, option number C, Tamil Nadu हमारा सही आंसर है। Next question, a target is fixed in the new policy, बात हो रही है तमिलनाडु की, for the manufacturing of the electronic goods worth rupees hundred billion USD by the which year. मतलब ये जो आपका तमिलनाडु की पॉलिसी है, तमिलनाडु चाहता है 100 बिलियन यूएस डॉलर का प्रोडक्शन किस ईयर तक, ये आपको बताना है, कल हम लोग पढ़ चुके हैं। Answer is 2025, option number B is right answer. Next question, KV Kamath committee identify how many sectors for loan restructuring. मैंने कल आपको पढ़ाया था कि अमाउंट की बात नहीं हुई है, बट इतने सेक्टर्स में लोन रीस्ट्रक्चरिंग की बात हुई है। We have five option guys, what is the answer? और अगर आंसर की बात करें, answer is 26, option number C, 26 option number C is right answer. Next question, who among the following has recently been conferred with the Indira Gandhi Peace Prize? Indira Gandhi Peace Prize किसको दिया गया? तो इंदिरा गांधी पीस प्राइज की बात कर लें तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर डेविड एटनबर्ग होगा, option number C is right answer. और अगर मैं आपसे पूछूं कि डेविड एटनबर्ग की बात करें तो इनको इंदिरा गांधी पीस प्राइज मिला है, ये किस प्रोफेशन से बिलोंग करते हैं? ये किस प्रोफेशन से बिलोंग करते हैं? तो ये बिलोंग करते हैं, ये ब्रॉडकास्टर है, option number E is right answer, broadcaster, ठीक है। Next question, Apple Incorporation has unveiled its first floating store in which country? पहला तैरता हुआ स्टोर किस देश में शुरू हुआ एप्पल का, ये आपसे पूछा गया। तो पहला तैरता हुआ स्टोर जो है वो सिंगापुर में लॉन्च किया गया, option number E is right answer. Next question, the International Literacy Day हम कब मनाते हैं ग्लोबल लेवल पे? इंटरनेशनल लिटरेसी डे, तो इंटरनेशनल लिटरेसी डे की बात करें, आंसर क्या हो जाएगा? September 8, option number B is right answer. Next question, what is the theme of the International Literacy Day? International Literacy Day की थीम क्या थी, ये आपसे पूछी गई है, और इसका आंसर क्या होने वाला है? इसका आंसर होने वाला है literacy teaching and learning in the COVID nineteen crisis and beyond. Option number B is right answer. Next question, which of the following players was kicked off of the US Open 2020 after accidentally hitting a line judge with a ball? तो ये क्वेश्चन, ये मैंने न्यूज़ पर परसों आपको पढ़ाई थी, कल मैं क्वेश्चन नहीं करा पाया था तो आज मैंने क्वेश्चन करा दिया। तो ये सर्बिया के टेनिस स्टार हैं, इनका नाम है Nova, Novak Djokovic, option number D is right answer. Next question, which of the following companies is set to enter the business of online insurance broking firm with a soon to be launched portal called Pay Bima? आपसे पूछा गया है इसमें से कौन सी कंपनी पे बीमा नाम का एक पोर्टल लॉन्च करेगी और बहुत जल्दी ऑनलाइन इंश्योरेंस ब्रोकिंग के तौर पर आएगी। जैसे गाइस अभी आप लोग पॉलिसी देखते हो, पॉलिसी बाजार, पॉलिसी बाजार क्या है? एक ऑनलाइन ब्रोकिंग कंपनी है जिसके साइट पर आपको डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज की पॉलिसी मिलती है। तो पे बीमा, पे बीमा नाम से कौन यही सेम काम करने वाला है? ये हाँ, ये नया क्वेश्चन है, मैंने आपसे बोला है कि जब भी कोई न्यूज छूटेगी तो मैं जरूर आपको कराऊंगा, है ना, it's my responsibility guys.
And the right answer is Mahindra Finance, option number B. आपको लर्न कर लेना है। तो महिंद्रा फाइनेंस की बात करें, is set to enter the business of online insurance broking, broking as a broker काम करेगा, ठीक है। और पे बीमा इसने शुरू किया है, इतना याद कर लीजिए, काम आपका हो जाएगा। Next question, the Sparrow is a system launch by which state oblique UT of India for the administrative service officers. तो मतलब कि अगर हम बात करें स्पैरो प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों के लिए भारत के किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में लॉन्च किया गया, ये आपसे पूछा गया है। अरविंद बोल रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर, अंशु बोल रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर जम्मू एंड कश्मीर हो जाएगा, option number A is right answer, ठीक है। तो जो जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा, इन्होंने स्पैरो ये इनिशिएटिव लॉन्च किया। ये एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज जो कर रहे हैं उनके लिए है। स्पैरो का फुल फॉर्म है, यहाँ पे देख लीजिए, smart performance appraisal report recording online window, Sparrow. Full form याद करने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। Next question, which state government has launched the Sampoorna Poshan scheme for the providing nutrition food to pregnant women? तो इस स्टेट में प्रेग्नेंट वुमेन के वुमेन्स को पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराने के लिए संपूर्ण पोषण नाम की योजना शुरू की गई है। आंसर क्या होगा इसका? ये कौन सा स्टेट है गाइस? तो अगर स्टेट की बात करें तो ये स्टेट है Andhra Pradesh, option number E is right answer. Next question, with which company trans Transnet Port Terminal South Africa has partnered for logistic supply chain transformation? तो साउथ अफ्रीका की एक कंपनी है ट्रा, ट्रांसनेट पोर्ट टर्मिनल, ये किस कंपनी के साथ एग्रीमेंट कर रही है एग्जैक्टली में गाइज ये भी एक ई कॉमर्स बना देंगे। ई कॉमर्स का मतलब मैं आपको आगे बताऊंगा, पहले मुझे आंसर दीजिए। इसका आंसर क्या होगा? आ, इसका आंसर होगा टीसीएस, ऑप्शन नंबर डी। तो टीसीएस और साउथ अफ्रीका की सरकारी कंपनी है Transnet port terminal South Africa, इनके बीच में करार क्या हुआ है? देखिए क्या होगा बेटा कि ये जो ट्रांसनेट पोर्ट टर्मिनल्स होगा ना, ये एक ऑनलाइन मार्केट प्लेस प्लेटफॉर्म बनाएगा। मतलब कि गाइस ट्रांस आपको पता है कि ट्रांस ट्रांसपोर्टेशन कितना इंपॉर्टेंट है किसी देश के डेवलपमेंट के लिए, तो उसको पूरा ऑनलाइन लाने के लिए ये करार हुआ है आपस में, ठीक है। चलिए next question, which state rural livelihood mission signed a MOU with the North East Small Finance Bank to link the SHG and produ- producer groups enterprises? मतलब किस राज्य के ग्रामीण आजीविका मिशन ने अपने स्टेट में स्वयं सहायता समूह और निर्माता समूहों को जोड़ने के लिए North East Small Finance Bank से एग्रीमेंट किया है? सिंपल क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। मुमुला ji good morning, but time seven A M पे है हमारा, ठीक। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा Assam, option number B, Assam option number B. तो असम ने North East Small Finance Bank से एग्रीमेंट किया है अपने स्टेट में एसएचजी।
और जो प्रोड्यूसर हैं उनको प्रॉपर लोन मिलता रहे, इसीलिए ये एग्रीमेंट हुआ, ठीक है। जो भी न्यूज़ गाइज, हम भी तो इंसान है ना, तो हमसे भी कोई न्यूज़ छूट सकती है, तो ये हमारा है कि बिना शर्म किए आपको वो पढ़ाएं अगली क्लास में कि भैया ये न्यूज़ हमसे छूट गई थी, हमारा बुरा हो जाएगा लेकिन आपका बुरा नहीं होना चाहिए। चलिए तो शुरू करते हैं गाइस अपना सेशन। और कंप्लीट IBPS PO clerical batch की बात करें 1249 में आपको मिल रहा है और ये टीम NASA आपको पूरा पढ़ाएगी, मतलब मैं पढ़ाऊंगा, सचिन सर पढ़ाएंगे, नरेंद्र सर पढ़ाएंगे, अमित सर पढ़ाएंगे। अगर आप NASA 20 कोड लगाते हैं तो गाइस 22% का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। एक बार ध्यान दो, तुम चाहे स्पीड टेस्ट लो, चाहे कोई इंडिविजुअल कोर्स लो, तुम कुछ भी लो, अगर तुम्हें 22% का डिस्काउंट चाहिए तो NASA 20 कोड को याद रखना, 22% डिस्काउंट मिल जाएगा तुम लोग को। चलिए शुरू करते हैं गाइस daily current affairs और स्टार्टिंग करते हैं मोटिवेशनल कोट के साथ। और हमारा मोटिवेशनल कोट यहां पे क्या है? There is no elevator to success, you have to take the stairs. मतलब कहने का मतलब कि हम लोग जब मॉल वॉल जाते हैं, शॉपिंग मॉल या कहीं भी जाते हैं, तो हम क्या करते हैं, हम एलिवेटर्स का यूज करते हैं, बड़े आराम से हम ऊपर पहुंच जाते हैं। लेकिन जब सफलता की बात करते हैं तो सफलता में ऐसा कोई भी चीज़ हेल्प करने के लिए नहीं, हमको मेहनत करनी पड़ेगी, हमें सीढ़ियां चढ़नी पड़ती हैं। तो सीढ़ियां चढ़ने का मतलब गाइस कि पूरी हिम्मत, पूरी ताकत, पैशन, डिटर्मिनेशन, ये सब कुछ हमारे अंदर होना चाहिए। क्यों हम ऐसा लगता है हमें कि मतलब हमारा हमें क्यों लगता है कि हमारा सिलेक्शन नहीं होगा, उसका सिलेक्शन हो जाएगा? क्योंकि हम अंदर से डरे होते हैं, हमारे अंदर कॉम्प्लेक्स फीलिंग होती है। मेहनत करिए गाइस, मेहनत का कोई भी सब्स्टिट्यूट नहीं है। और जितनी एबिलिटी आपके अंदर है उतनी मेरे अंदर है, सबके अंदर उतनी ही होती है। सिलेक्शन उसी का होता है जो जी जान से अपने सिलेक्शन के लिए आगे बढ़ता है, जो बिल्कुल अपने सिलेक्शन के ले, को लेकर एकदम ज़्यादा कॉन्शियस रहता है और अपने पोस्ट को जिसके लिए वो पढ़ाई कर रहा है उससे वो मोहब्बत करता है, प्यार करता है। और ये तो शाहरुख खान जी ने भी कहा था, जब किसी चीज़ को पूरी शिद्दत से चाहो तो सारी कायनात तो उसे तुमसे मिलाने की साजिश में लग जाती है। Thank you so much. आगे बढ़ते हैं गाइस और बात, अरे बंद नहीं करना कंप्यूटर जी, हाँ, थैंक यू सो मच का मतलब मैं ऐसे ही बोल रहा था। तो गाइस आज से मेरा क्रैश कोर्स शुरू हो रहा है जीए का। 12 बजे हमारी क्लास होगी और हम 1 जून से लेकर 5 जून को टारगेट करेंगे यहाँ पे एमसीक्यू के फॉर्म में। लेकिन मैं सोच रहा हूँ गाइस कि एक क्लास नहीं, मैं आपको दो क्लास डेली दूं और डेली जो दूसरी क्लास हमारी होगी ना उसमें मैं आपको ये मतलब वन लाइनर फॉर्म में भी क्वेश्चंस पूछूं, फिल इन द ब्लैंक्स फॉर्म में, ताकि आप पढ़कर आए। आज से शुरू हो रहा है कोर्स हमारा, ठीक। और अगर हम अगर हम आगे बढ़े तो गाइस बैंकिंग का हमारा काफ़ी अच्छे लेवल का एक कोर्स शुरू हो रहा है। ये कोर्स हमारा 18 से शुरू हो रहा है। जो बच्चे मतलब ऑफिसर स्केल 2 या फिर फॉर एग्जांपल नाबार्ड, सेबी, ग्रेड बी, इस सब लेवल के एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, एक बढ़िया लेवल की बैंकिंग अवेयरनेस चाहते हैं पढ़ना, तो ये कोर्स को आप ज्वाइन कर लीजिए। ये सारे कोर्स आपके 499 में है, लेकिन NASA 20 अगर कोड को आप लगाएंगे तो आपको 22% का फ्लैट डिस्काउंट मिल जाएगा। NASA, Narendra sir, Amit sir, Sachin sir और मैं, ये हमारी टीम है। आ, बैंकिंग की सबसे बेहतर टीम आपके सामने यहाँ पर है, है ना। चलिए, अगर आपको गाइस मुझसे कांटेक्ट करना है तो आप मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं, आप मेरे फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हैं, आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो सकते हैं और आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पे भी मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं गाइस अपना सेशन और स्टार्ट करते हैं रिपोर्ट और इंडिसेस से। रिपोर्ट और इंडिसेस में अगर हम बात करें, हाँ सेवन एटीन वाला कोर्स, एटीन वाला कोर्स हमारा स्टार्ट हो जाएगा। सर रेलवे वाला कब से स्टार्ट होगा? देखिए रेलवे के लिए यूट्यूब क्लासेस मंडे से स्टार्ट हो जाएंगी, अभी हमारे पास विंडो नहीं है तो मंडे से हम प्रॉपर क्लास लेंगे इसकी, ठीक है। हाँ हाँ राधा जी रेलवे सीए की ही बात कर रहे हैं, परेशान ना हो, अ, करते हैं आपका, अ, आज है थर्सडे है ना गाइस, तो नेक्स्ट मंडे से करते हैं, अभी कर लेंगे, बढ़िया से कर लेंगे। तो गाइस हम बात करेंगे ईज 2.0 index release by the IBA. IBA का मतलब क्या हुआ? आईबीए का मतलब इंडियन बैंक्स एसोसिएशन। तो इंडियन बैंक्स एसोसिएशन ने एक इंडेक्स लॉन्च किया है ईज 2.0, ईज 2.0। आइए इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो आईबीए ने रिलीज किया है ईज 2.0 इंडेक्स। इसका मतलब enhance access and service excellence, ये इंडेक्स लॉन्च किया गया। और इस इंडेक्स की बात करें, देखिए the index cover the performance of the public sector bank and measures 120 objective metric based on the 6 theme. तो अगर हम बात करें, ये जो इंडेक्स लॉन्च हुआ है एग्जैक्टली में ये हमारे देश में सरकारी बैंकों की रैंकिंग करेगा। सरकारी बैंकों को 6 थीम पर काम करने के लिए बोला गया था और ये 6 थीम में टोटल 120 ऑब्जेक्टिव कवर करने थे। ये पूरा तुम्हें पढ़ना पड़ेगा। 6 थीम थे, 120 ऑब्जेक्टिव थे और केवल और केवल सरकारी बैंकों के लिए था। तो किस बैंक ने बढ़िया किया, किसने खराब किया, उसके बारे में बात करें तो सबसे अच्छा, सबसे बेहतर वर्क किया किसने? बैंक ऑफ बड़ौदा ने। दूसरे नंबर पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने और तीसरे नंबर पे ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स ने। हम क्या बात कर रहे हैं? हम ईज 2.0 की बात कर रहे हैं। किसने लॉन्च किया? आईबीए ने लॉन्च किया। अब ये 6 थीम कौन सी थी उसके बारे में बात कर लें तो थीम देख लीजिए, responsible banking, customer responsiveness, credit off take, governance and HR, PSB and as Udyam Mitra for MSME and deepening financial inclusion and digitalisation. ये सिक्स थीम पे, सिक्स थीम पर 120 ऑब्जेक्टिव बैंकों को कवर करने थे और इस पे सबसे बेहतर काम किया बैंक ऑफ बड़ौदा ने। ये काफी इंपॉर्टेंट इंडेक्स होगा, याद करना जरूरी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस और अब बात करते हैं अपने रिपोर्ट और इंडेक्स में न्यूज नंबर 2 की। और न्यूज नंबर 2 पर हम बात करेंगे यूनिसेफ की रिपोर्ट की। यूनिसेफ, यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहां पे है? यूनिसेफ का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। तो यूनिसेफ की एक रिपोर्ट आई है और उसने बताया है कि child mortality rate in India declining substantially, substantially between 1992 2019। तो 1990 से लेकर 2019 तक भारत में शिशु मृत्यु दर में काफी तेजी से गिरावट आई है।
कितनी गिरावट आई है वो आपको हम आगे दिखाते हैं, ठीक है। तो क्या बोला गया कि according to the new mortality estimate release by the UNICEF, India's child mortality rate has decline substantially between, हाँ तो ये तो हम लोग पढ़ ही चुके हैं, यूनिसेफ ने रिपोर्ट निकाल ली और बोला है कि बेहतर गिरावट आई है शिशु मृत्यु दर में। क्या गिरावट आई है वो देख लेते हैं। तो the under five mortality rate, मतलब पांच साल से कम के बच्चों की बात करें, अगर उनके मृत्यु दर की बात करें पर 1000 live birth in India decline to 34% in 2019 from 126% in 1990। 1990 में हमारे देश में शिशु मृत्यु दर कितनी थी बेटा, पांच साल से कम की बात करें बच्चों की 126%, और आज कितनी है उन्नीस में, उन्नीस की बात करें कितनी हो गई 34%, 34% आज, और 90 में कितना 126%। आगे देखिए, आगे देखिए कुछ की पॉइंट की बात कर लें। India registered a 4.5% annual rate of reduction in the under 5 mortality between 19 to 2019। यानी गाइस अगर हम बात करें 1990 से लेकर 2019 तक हर साल, हर साल भारत में जो शिशु मृत्यु दर में गिरावट आई है वो 4.5% के हिसाब से आई है। हर साल इतना माइनस हुआ है, हर साल 4.5% माइनस होता गया है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। इसके अलावा गाइस बात करें the infant mortality rate death per 1000 live birth in India decline from 89 in 1990 to 28 in 2019। तो भारत में शिशु मृत्यु दर की बात करें तो ये 1990 में 89 से घट के 19 में 828 हो गई है। मतलब इसके पहले वाले में हमने अंडर 5 एज की बात की थी, 5 साल से कम बच्चे, और यहां पर हम तुरंत जन्मे हुए बच्चे की बात कर रहे हैं। तो 1990 में पर 1000 में 89 डेथ होती थी और आज 19 में पर 1000 में 28 डेथ हो रही है। तो मतलब कि भारत ने हेल्थ सेक्टर में थोड़ा सा ठीक काम किया, ठीक है। दिनेश बोल रहे हैं कि सर आपका current affairs वर्ल्ड में बेस्ट है। दिनेश जी हमारा current affairs वर्ल्ड में बेस्ट होना हो, लेकिन हमारे पास वर्ल्ड के बेस्ट स्टूडेंट हैं, और ये मैं गारंटी लेता हूं हमारे टेलीग्राम चैनल पे जब बच्चे जीए मेंस का पेपर देकर आएंगे ना, तो फिर आप देखिएगा कि कितने मार्क्स लेके बच्चे आते हैं। सब रॉकस्टार हैं यार हम लोग, है ना। आगे बढ़ते हैं गाइस और अब बात करते हैं appointment की, और यहां पर हम बात करेंगे अनिल जैन साहब की। Anil Jain elected as the new president of the All India Tennis Association. All India Tennis Association के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? अनिल जैन जी बन गए हैं। आइए इसके बारे में बात करते हैं। देखिए तो ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन ने बीजेपी राज्यसभा मेंबर, ये सबसे गलत मुझे लगता है कि जब कोई पॉलिटिशियन किसी स्पोर्ट्स संस्था में एंटर करता है, अब व्हाटएवर वो बीजेपी का कांग्रेस का हो, लेकिन पॉलिटिशियन पॉलिटिशियन ही होता है, वो जहां भी जाएगा वो पॉलिटिक्स ही करेगा। हाँ, अब ये अनिल जैन लाइव ना देख लें ये चीज़ है ना। तो अनिल जैन ये राज्यसभा के मेंबर है बीजेपी के, और इनको ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन का क्या बना गया, नया प्रेसिडेंट बना गया। मेरे हिसाब से गाइस कि किसी फॉर्मर प्लेयर को जिसने काफी अच्छा किया हो उस, उस स्पोर्ट में, उसको बनाना चाहिए, वो बेहतर समझेगा कैसे इस स्पोर्ट्स को उठाना है, मेरे हिसाब से होना चाहिए, ठीक है। तो ये किसको रिप्लेस करेंगे? ये रिप्लेस करेंगे प्रवीण महाजन को, ये भी देख लीजिएगा, ठीक है। तो एक पॉइंट हमारे सामने ये हो गया।
<laughs> आगे बढ़ते हैं गाइस और अब बात करते हैं इसके अलावा इसके अलावा गाइस अनिल धूपर, इनको सेक्रेटरी जनरल बनाया गया है ऑल इंडिया टेनिस फेडरेशन का। और साथ ही साथ रोहित राजपाल, इनको ट्रेजरर बनाया गया है ऑफ द नेशनल फेडरेशन, खजांची, ट्रेजरर ऑफ द फेडरेशन. तो ये तीन appointment है, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तो प्रेसिडेंट का ही है, तो वो नाम याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस और अब बात करते हैं about all India tennis association की। फाउंडेड मार्च 1920 और इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? दिल्ली में है। दिल्ली में आर के खन्ना टेनिस स्टेडियम में इसका हेडक्वार्टर है। जैसे बीसीसीआई का मुंबई में है, वानखेड़े स्टेडियम में, ठीक है। चलिए आगे बढ़े गाइस और अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। तो यहां पर आपको रिवीजन जुलाई मंथ का दिया गया है। जैसे फॉर एग्जांपल टीसी सुशील कुमार, ये क्या पॉइंट हुए हैं? Non executive member of the Axis Bank. Sukhbir Singh की बात कर लें, ये चेयरमैन बने हैं National Highway Authority of India, इनको एक्सटेंशन मिला है। Zoya Khan from the Vadodara district of the Gujarat, ये फर्स्ट ट्रांसजेंडर बनी है, ऑपरेटर बनी है common service centre in India की। तो गाइस ऐसे ही बहुत सारे पॉइंट हमारे पास हैं, इसको आप रिवीजन कर लीजिएगा हमारे पीडीएफ से। हम आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट न्यूज की बात करते हैं और अब बैंकिंग, फाइनेंस और इकोनॉमी की हम बात करेंगे। तो स्टेट देखो होता क्या है ना गाइस कि अगर तुम एक बिजनेसमैन हो और तुम्हें रेवेन्यू अर्न करना है तो तुम्हें मार्केट को सेगमेंट करना पड़ता है। सेगमेंट का मतलब तोड़ना पड़ता है। किसानों की बात करें, हम लोग क्या बोलते हैं कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया किसानों को लोन देता है, लेकिन किसान कई तरह के होते हैं। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने कॉटन, कॉटन प्रोड्यूसर किसानों को टारगेट किया है और उनके लिए एक नई स्कीम लॉन्च की है, सफल स्कीम लॉन्च की है। ये से हम क्या बोलते हैं बेटा, इन द मार्केटिंग टर्म्स इसे हम क्या बोलेंगे, मार्केट सेगमेंटेशन। जैसे फॉर एग्जांपल कल को आप भी एंटरप्रेन्योर बनते हो, मान लो, मान लीजिए कि आपकी लिकर की कंपनी, लिकर की, आप लिकर बेस्ड एग्जांपल दे रहा हूं, आप लिकर बेचते हो तो लिकर पीने वाले आपके कस्टमर हैं, लेकिन उस लिकर में कई ऐसे सारे लोग भी होंगे जो कि स्मोक भी करते होंगे, तो आप उनको भी डिवाइड कर सकते हो कि only liquor and liquor plus smoker, तो आप उनको भी टारगेट कर सकते हो। इसे हम क्या बोलते हैं, मार्केट सेगमेंटेशन। हालांकि ये मार्केटिंग की क्लास नहीं है, लेकिन अपने अंदर का जो मार्केट, मार्केटर है ना वो बाहर आ ही आता है। चलो तो सफल स्कीम की बात कर रहे हैं, देखिए यहाँ पे, ठीक है। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के एमडी सीएस शेट्टी की बात करें, इन्होंने अनाउंसमेंट किया है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है वो लॉन्च करेगा एक लोन प्रोडक्ट जिसका नाम क्या होगा, सफल। और किसके लिए, for organic, organic cotton growers, जो ऑर्गेनिकली मतलब कॉटन को मतलब प्रोड्यूस करते हैं, ऐसे किसानों के लिए सफल स्कीम लॉन्च करेगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। देखिए सफल का फुल फॉर्म क्या है, safe and fast agriculture loan, safe and fast agriculture loan, ठीक है। तो ये इतना पढ़ना है आपको, ये सब पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो State Bank of India Safal scheme, Safal का फुल फॉर्म क्या है, safe and fast agriculture loan, और ये बेसिकली ऑर्गेनिक कॉटन प्रोड्यूसर के लिए, फार्मर्स के लिए ये पॉइंट है, ठीक है। तो इसे हमें याद कर लेना है। अंशुल जी बोल रहे हैं कुछ बीड़ी भी पीते हैं, तो भाई अपना अपना एक स्टैंडर्ड होता है। तो जैसे अगर मान लो मैं एक बिजनेसमैन बनूंगा तो मैं उनको टारगेट करूंगा जो कि समझ गए? और ये बीड़ी वाले टारगेट करेंगे तो <laughs> अरे तुम मेरे छोटे भाई हो, कम से कम मेरे स्टैंडर्ड की बात तो किया करो कम से कम। चलो आगे बढ़ते हैं गाइस और इस about State Bank of India. तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को 1955 में बनाया गया था गाइस, आपको पता है। पहले स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का नाम ये नहीं था, पहले इसका नाम कुछ और था। क्या था आप बताएंगे कमेंट में। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को 1955 में बनाया गया है, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में। अगर बात करें इसके चेयरमैन कौन है, रजनीश कुमार जी हैं, लेकिन दिनेश कुमार खारा जो होंगे वो अगले चेयरमैन बनेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के। Tagline the bankers to every Indian, the bankers to every Indian, ये भी आपको लर्न करना है। आगे बढ़ेंगे गाइस और अब बात करते हैं आपसे नेक्स्ट पॉइंट की, रिवीजन पॉइंट की। तो गाइस कुछ दिन पहले मैंने आपको पढ़ाया था कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने 16.20 मिलियन सपोर्ट किया है मालदीव को, है ना, 16.28 मिलियन मालदीव को। इसके अलावा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने एसएमएस चार्जेस और मिनिमम बैलेंस जो मेंटेन करना होता है उसके चार्जेस भी हटा लिए हैं, याद होगा आपको शायद। और Ashwani Bhatia appointed MD of the State Bank of India, ये भी हमको याद है। चलिए इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, जी हाँ, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं गाइस और फिर बात करते हैं कि एक साथ ही साथ निभाना, एक अकेला थक जाएगा, मिलके बोझ उठाना। कल हमने फिच की बात की, इंडिया रेटिंग्स की बात की, उसके पहले हमने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात की, आज हम गोल्डमैन सैक्स की बात कर रहे हैं। ये सब साथ मिल चुके हैं और सब के सब इंडिया की ग्रोथ रेट को कम दिखा रहे हैं। तो Goldman Sachs predict India GDP for the financial 21 at minus fourteen point eight percent. इन भाई साहब ने तो हद ही कर दी भाई, माइनस फोर्टीन पॉइंट एट परसेंट। देखिए तो अगर हम बात करें तो जीडीपी फॉर फाइनेंशियल 21 माइनस फोर्टीन पॉइंट एट परसेंट, ये कहा है गोल्डमैन सैक्स ने। और अगर हम बात करें GDP for the calendar year, calendar का मतलब इस साल जनवरी से लेकर हम किसकी बात करेंगे, दिसंबर तक की बात करेंगे, क्योंकि नॉर्मली हमारे देश में फाइनेंशियल ईयर का मतलब क्या होता है, 1 अप्रैल से 31 मार्च, लेकिन यहां पर कैलेंडर ईयर के बारे में बोला गया तो माइनस इलेवन पॉइंट वन परसेंट। इसके अलावा जीडीपी फॉर द फाइनेंशियल 22 मतलब नेक्स्ट ईयर 15.7%। ये तो मजाक है ना, मतलब आप एक तरफ एकदम एकदम खत्म कर दे रहे हो और दोबारा आप एकदम उठा दे रहे हो ऊपर, है ना। ये तो मेरी तरह है, मतलब कि एक बार में बड़ी बढ़ाई और एक बार में बड़ी धुलाई, है ना। GDP for the calendar year 21 तो 9.9%, तो ये 2020 का कैलेंडर ईयर है और ये 21 के कैलेंडर की बात हो रही है, ठीक है, 9.9%। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस और बात करते हैं अपने लेटेस्ट अपडेट की। तो एनएसओ की बात करें तो एनएसओ ने पहले क्वार्टर का जीडीपी जो दिया था वो माइनस ट्वेंटी थ्री पॉइंट नाइन परसेंट दिया था, आपको पता है। उसके अलावा फिच ने अभी 10.5%, नोमुरा ने 10.8%, इंडिया रेटिंग ने 11.8%, आईएमएफ ने माइनस फोर पॉइंट फाइव परसेंट। तो ये आपका प्रेडिक्शन है जो मैंने आपको बता दिया। चलिए आगे बढ़े गाइस और अब बात करते हैं आपसे बैंकिंग फाइनेंस न्यूज नंबर 3 की। और यहां पर हम बात करेंगे फाइनेंस मिनिस्टर की। इन्होंने क्या किया है, इन्होंने door step banking services launch की है by the public sector bank. अब सरकारी बैंक आपके दरवाजे पर आकर आपको सर्विसेज देंगे और ये कैसे होगा, तो इसके लिए कॉल सेंटर्स बनाए जा रहे हैं। पूरे इंडिया में 100 सेंटर बनाए जा रहे हैं डोर स्टेप के, डोर स्टेप से, जहां पर क्या होगा, जहां पर एम्प्लॉय बैठेंगे जो बैंक के, मतलब समझ लो भाई तुम लोग का क्या होने वाला है, है ना, तो तुम लोग को जाना पड़ेगा, हमारे हमारे यहाँ आना पड़ेगा और हमारे यहाँ के हमें सर्विसेज देनी पड़ेंगी। देखो ठीक है, एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगा इससे। तो हमारी यूनियन मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने लॉन्च किया है door step banking services by public sector bank. अब कैसे काम करेगा वो समझ लो। देखो इसका ऑब्जेक्टिव है कि कस्टमर सर्विस देंगे हम घर पर जाकर, तीन तरीकों से देंगे। या तो कस्टमर इस कॉल सेंटर पे कॉल करके अपनी सर्विस बुक कर ले, या तो आप वेब पोर्टल पे जाओ W W W dot P S B D S B dot in, या फिर आप मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लो डोर स्टेप बैंकिंग, और यहां से अपना appointment आप फिक्स कर सकते हो। <laughs> ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और अरे मैं तो, मैं तो होता बड़ा खुश होता, क्योंकि क्या बोला गया गाइस पता है, ये 11 लैंग्वेजेस में ये सर्विसेज आपको मिलेंगी, ठीक है। और it aims to deliver the services in 3 hour, 3 घंटे के अंदर अंदर सर्विसेज मिलेंगी। तो बैंक से निकलो, अपना चिल करो, यहाँ वहाँ अपना बैठो सीसीडी में, उसके बाद चले जाओ आराम से कस्टमर के पास, है ना। For the 100 door step banking centre have been establish across the India. तो 100 डोर स्टेप बैंकिंग सेंटर जो है वो पूरे इंडिया में बनाए जाएंगे। All 12 public sector bank have been covered in this scheme. तो सारे 12 सरकारी बैंक स्कीम में कवर किए जाएंगे। तो एक पॉइंट हमारे सामने ये भी हो गया। तो इसमें बुरा क्या है रुचि बेटा, अब ये दिन भी बाकी है। अरे बहुत बढ़िया जॉब होगी, मैं बता रहा हूँ आपको, बहुत चिल मारोगे, मैं बता रहा हूँ ना। हम लोग मार्केटिंग में थे ना गाइस, 2-3 घंटे काम करते थे और घर पर सोते रहते थे, बहुत मजा आता है सब में। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं गाइस और बात करेंगे national news की। हालांकि national news और पर्सन ऑन विजिट भी है। तो French defence minister Florence Parly on official visit to India. तो फ्रांस की डिफेंस मिनिस्टर, नाम याद रखिएगा फ्लोरेंस पैरी, ये भारत की आधिकारिक यात्रा पर आई हैं। क्यों आई हैं गाइस, आपको मैंने एक दिन पढ़ाया था। तो French defence minister Florence Parly Bharat के ऑफिशियल विजिट पे आई हैं। She will attend the official induction ceremony of the first batch of the Rafale fighter aircraft by the Indian Air Force at the Air Force Station Ambala. तो आपको पता है गाइस कि राफेल 5 आए हैं फ्रांस से और इनको ऑफिशियली हमारे इंडियन एयरफोर्स में जोड़ा जाएगा, ऐड किया जाएगा। तो उस सेरेमनी में पार्टिसिपेट करने के लिए ये इंडिया आई है। नाम क्या है इनका? फ्लोरेंस पार्ली। ठीक है, आगे बढ़े, देखिए तो राफेल की बात कर रहे हैं guys. Rafale will be inducted into the Indian Air Force as part of the number 17 squadron, also known as the Golden Arrow. ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपने इसे याद नहीं किया तो आप एक नंबर एग्जाम में खो सकते हो। एग्जाम में क्वेश्चन जरूर आएगा क्योंकि ये बड़ा न्यूज है। ठीक, अच्छा, फर्स्ट 5 राफेल एयरक्राफ्ट ये भारत में इंडियन एयरफोर्स में आए जब, तो ये अंबाला एयरबेस पर उतरे थे टेन से sorry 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 first 5 Rafale aircraft जो है वो आज इंडियन एयरफोर्स में शामिल हो जाएंगे 10 सितंबर को टुडे। तो एक पॉइंट ये हो गया।
चलिए आगे बढ़े गाइस, अब बात करते हैं national news, न्यूज नंबर टू की। और यहां पर हम भारत की दूसरी साउथ इंडिया फर्स्ट किसान ट्रेन फ्लैग्ड ऑफ की, मतलब भारत की दूसरी और साउथ इंडिया की पहली किसान ट्रेन को हरी झंडी दिखा के रवाना किया गया। तो गाइस आपको पता है कि इस बार के हमारे यूनियन बजट में हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने अनाउंसमेंट किया था कि हम किसान एक्सप्रेस शुरू करेंगे। मतलब ऐसे आइटम्स जो कि हाईली, हाईली ड्यूरेबल्स नहीं होते हैं, मतलब जो जल्दी खराब हो जाते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप डेयरी की बात कर लीजिए या बहुत सारे आइटम्स होते हैं, वेजिटेबल्स होते हैं जो तुरंत खराब हो जाते हैं। तो प्रॉपर हम क्या करेंगे, हम ट्रेन्स बनाएंगे, उस ट्रेन में आइस बैग्स होंगे, मतलब आइस कंटेनर्स होंगे, और वहां पर इन आइटम्स को रखा जाएगा ताकि ये खराब ना हो। पता है आपको? तो दूसरी ट्रेन इंडिया की और साउथ इंडिया की पहली ट्रेन, ये कहां से कहां चलेगी वो देख लीजिए। तो भारत की दूसरी और साउथ इंडिया की पहली किसान ट्रेन को झंडी दिखाई गई। अब ये जो ट्रेन है ये कहां से चलेगी गाइस, तो ये देख लीजिए, ये चलेगी बेटा आंध्र प्रदेश के अनंतपुर से और ये दिल्ली के आदर्श नगर रेलवे स्टेशन जाएगी, यानी आंध्र प्रदेश से दिल्ली के लिए ट्रेन का रास्ता है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। तो किसान रेल को लॉन्च किया गया था इस ऑब्जेक्टिव के साथ कि किसानों की इनकम को डबल करना है 2022 तक के लिए। आगे बढ़े, अब देखिए एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन। तो पहली किसान ट्रेन जो है वो सेवन्थ अगस्त को चलाई गई थी और ये महाराष्ट्र के, अ, महाराष्ट्र के देवलाली स्टेशन से बिहार के दानापुर रेलवे स्टेशन तक गई थी। ये भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस और अब बात करते हैं न्यूज नंबर थ्री की। और यहां पर हम बात करेंगे agriculture minister inaugurated 22 bamboo cluster in the nine state virtually. It is also very important question. Bamboo, bamboo की हम बात कर रहे हैं तो एग्रीकल्चर मिनिस्टर ने 22 बैम्बू क्लस्टर का इनॉग्रेशन किया 9 स्टेट में, देखिए यहां पे, ठीक। तो हम नरेंद्र सिंह तोमर जी की बात करें जो हमारे देश में एग्रीकल्चर मिनिस्टर भी हैं, इन्होंने 22 बैम्बू क्लस्टर का 9 स्टेट में इनॉग्रेशन किया। अब ये 9 स्टेट के नाम आपको लर्न करने की जरूरत नहीं है, जब भी 5 नंबर से ऊपर हो तो मैक्सिमम एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आते हैं, याद रखना। तो 9 स्टेट याद कर लो, वो तुम्हारे लिए जरूरी होगा, ठीक है। तो इसके अलावा नेशनल बैम्बू मिशन का लोगो भी लॉन्च किया गया। अब ये लोगो किसने डिजाइन किया और किसने जीता उनकी बात कर लें तो इनका नाम क्या है गाइस, ये तेलंगाना के हैं, तेलंगाना के श्री साई राम गौड़ी एडगी तेलंगाना के हैं। तो ये नेशनल बैम्बू मिशन का एक, एक कॉन्टेस्ट हुआ था लोगो डिजाइन का, तो तेलंगाना के श्री साई राम गौड़ी एडगी ने ये लोगो प्रतियोगिता जीत ली है, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा, ठीक है। तो ये भी हमने आपको बता दिया। आगे बढ़े गाइस, कुछ रिवीजन की बात कर लें तो भारत सरकार ने 3 बम्बू क्लस्टर को पहले ही जम्मू एंड कश्मीर में एस्टैब्लिश कर दिया था। तो एक जम्मू में, एक कटरा में और एक सांबा रीजन में। इसके अलावा कस्टम ड्यूटी की बात करें तो वो भी बैम्बू पर बढ़ाकर 25% बढ़ा दी गई थी। मतलब अगर आप एक इंपोर्टर हो और आप ताइवान, चाइना यहां से बैम्बू परचेस करते हो तो आपको पहले 10% का टैक्स देना पड़ता था एज ए कस्टम ड्यूटी, लेकिन अब आपको 25% देना पड़ेगा, तो महंगा पड़ेगा, तो आप इंडियन फार्मर से ही बैम्बू परचेस करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस और अब बात करते हैं national news, न्यूज नंबर 4 की। और यहां पर हम बात करेंगे पीएम मोदी टू लॉन्च प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना।
मत्स्य संपदा योजना। गाइस मैंने कई बार आपको पहले भी एक स्कीम पढ़ाई हुई है और मैं इसका बस फंड आपसे पूछ रहा हूं कि कितना पैसा इसके लिए एलोकेट किया गया। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, नाम से ही मालूम चल रहा है कहीं ना कहीं हम फिशरीज की बात करेंगे, फिशरीज डेवलपमेंट की बात करेंगे। आइए देखिए यहां पे, ठीक है। तो prime minister Narendra Modi is to launch the Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana on 10 September, ठीक है। तो along with the scheme the PM Modi will also launch a e Gopala application. इसके अलावा पीएम मोदी ई गोपाला नाम का एप्लीकेशन भी लॉन्च करने वाले हैं। बीस हजार पचास करोड़ रुपए, बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने दिया, बीस हजार पांच सौ सॉरी, तो ये आंसर होगा, ठीक है। चलिए, तो ये तो फंड के बारे में आपकी बात हो गई। आगे बढ़े गाइस, इसके टारगेट्स क्या है वो देख लीजिए, ठीक है। The scheme focuses on the sustainable development of fisheries in India. It is to be implemented between 2020-21 to 24-25। ये टाइम पीरियड अब आपको लर्न करना है। एक तो फंड की बात हो गई गाइस, एक तो टाइम पीरियड की बात, जो एग्जाम में क्वेश्चन आपके बन सकता है। किसने लॉन्च किया? हमारे पीएम ने लॉन्च किया। तीन क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है। आगे बढ़े गाइस, देखो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। इसका ऑब्जेक्टिव है enhance the fish production to 70 lakh ton by the 2024-25। 2024-25 तक हमारे देश में मछली का जो उत्पादन होगा वो 70 लाख टन के बराबर होगा। तो ये हमारा चौथा क्वेश्चन जो एग्जाम में बन सकता है, ये आपको पढ़ना है, ठीक है। तो ये पढ़ लीजिएगा, नीचे वाले पॉइंट इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे बढ़ रहे हैं तो ठीक है, देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं गाइस, और अब स्टेट लेवल न्यूज की बात करेंगे और यहां पर हम बात करेंगे हरियाणा की। हरियाणा लॉन्चेस चैटबॉट आपका मित्र for admission related queries and online admission platform for the UG courses, under graduate course. मतलब ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो ट्वेल्थ पास करने के बाद अभी कोविड नाइन्टीन की वजह से यहाँ वहाँ भटक रहे हैं, तो आपको कंसल्टेंसी प्रोवाइड करने के लिए हरियाणा गवर्नमेंट ने आपका मित्र नाम का एक चैटबॉट लॉन्च किया है। आप इसके थ्रू कंसल्टेंसी ले सकते हैं, हरियाणा गवर्नमेंट का है, याद रखना, आपका मित्र चैटबॉट। आइए इसके बारे में बात करते हैं। तो chief minister of Haryana Manohar Lal Khattar ji की बात करें, इन्होंने एक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पोर्टल शुरू किया है for the admission in the under graduate programme. Concept clear रखो बस। तो नाम क्या है गाइस, नाम क्या है इसका? इसका नाम है, आप देख लीजिए यहाँ पे, आपका मित्र चैटबॉट, ये लॉन्च किया गया है। और आगे बढ़े अगर देखें तो, तो आ, आपका मित्र चैटबॉट ये क्लियर ही है हमको, और ये व्हाट्सएप चैटबॉट का नंबर भी यहां पर दिया गया है। तो कॉन्सेप्ट समझ गए आप लोग, आपका मित्र चैटबॉट। तो जो भी बच्चे अंडर ग्रेजुएट के लिए मतलब कहाँ पढ़ना है, फॉर्म कैसे भरना है, कुछ भी क्वेरी वेरी हो तो यहाँ पर आप क्वेरी कर सकते हैं, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, और अबाउट हरियाणा की बात कर लें। हरियाणा आ, तो इसे स्टेट एनिमल क्या है? ब्लैक ब्लैक बक है, स्टेट बर्ड ब्लैक फ्रैंकोइलिन है, स्टेट फ्लावर लोटस है, स्टेट ट्री पीपल है। ये हरियाणा के स्टडी पॉइंट है। अगर एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन की बात करें तो Haryana state government has sign in agreement under the Chief Minister Distance Learning Program with the Reliance Industry Limited subsidiary company Jio TV.
तो हरियाणा स्टेट गवर्नमेंट ने जियो टीवी के साथ करार किया था अपने स्टेट में ऑनलाइन क्लासेस को बढ़ावा देने के लिए, जिसे हम chief minister digital learning programme बोलते हैं, ठीक है। चलिए उसके अलावा गाइस बात करें तो हरियाणा स्टेट कैबिनेट ने एक, एक बिल पास किया है। अगर हरियाणा में पचास हजार से नीचे की जॉब है तो उसमें 75% जो रिजर्वेशन होगा वो हरियाणा वालों का ही होगा। तो ये भी पॉइंट आपको पता ही है। आगे बढ़े गाइस और अब बात करते हैं, हाँ, हरियाणा जो है वो खेलो इंडिया यूथ गेम्स होस्ट करेगा पंचकुला में। पंचकुला में Haryana Khelo India youth games 2021 host करेगा पंचकुला में। और Haryana to get rupees 1500 crore central aid for crop diversification ponds rejuvenation. Haryana government को सेंट्रल गवर्नमेंट से 1500 करोड़ रुपए मिले हैं for the crop diversification and pond rejuvenation, याद कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस और अब बात करते हैं उत्तराखंड की। उत्तराखंड ने अभी एक पायलट स्कीम लॉन्च की थी। उत्तराखंड ने उत्तराखंड के दो गांवों को संस्कृत गांव बनाया था, मतलब वहां पे प्रॉपर संस्कृत पढ़ाई गई थी, क्योंकि उत्तराखंड की दूसरी ऑफिशियल भाषा संस्कृत ही है। और ये प्रयोग काफी सफल रहा, तो अब उत्तराखंड में और भी संस्कृत ग्राम बनाए जाएंगे। संस्कृत ग्राम, ये इंपॉर्टेंट न्यूज है गाइस, याद करना पड़ेगा। तो क्या बोला गया है कि after noting significant progress in the pilot project to teach Sanskrit to resident of the two village in Uttarakhand, state government ने अब ये कहा है कि ठीक है, अब हम लोग संस्कृत ग्राम बनाएंगे जहां पर प्रॉपर संस्कृत पढ़ाई की जाएगी, ठीक है। आगे बढ़े तो Sanskrit is the second official language in the Uttarakhand, ये भी आपको पता ही है गाइस। तो state government currently run 97 Sanskrit school, ये सब पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको, इतना डीप में आपको जाना ही नहीं है। तो उत्तराखंड संस्कृत ग्राम, एक बात आपको याद रखनी है। अब एक पॉइंट ये और इंपॉर्टेंट हो सकता है कि वो दो गांव कौन से थे, वो दो गांव कौन से थे? तो एक तो चमोली जिले के किमोठा, तो किमोठा इन चमोली डिस्ट्रिक्ट। दूसरा अगर हम बात करें तो भटोला गांव, Bhatola in the Bageshwar district where earlier develop as Sanskrit village. तो देख लीजिए गाइस, पहला तो चमोली डिस्ट्रिक्ट में किमोठा गांव और दूसरा बागेश्वर डिस्ट्रिक्ट में कौन सा, भंटोला गांव, भंटोला किमोठा, याद करना पड़ेगा आपको, ठीक है, याद कर लीजिएगा। हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बलराम बेहरा क्या बोल रहे हैं, नाम वाम तो ठीक से लिया करो बेटा, नाम वाम बिगाड़ने का मतलब ही नहीं है कुछ। आगे बढ़ते हैं, अबाउट उत्तराखंड की बात कर लें तो उत्तराखंड का स्टेट एनिमल क्या है, मस्क डियर है। State bird Himalayan monal, state flower Brahma Kamal, कमल मतलब, ठीक है। उसके अलावा नेशनल पार्क की बात करें तो गाइज मैंने आपको ट्रिक से पढ़ाया है कि उत्तराखंड में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं। बायोस्फीयर रिजर्व की बात करें नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व, और टाइगर रिजर्व की बात करें तो कॉर्बेट नेशनल पार्क और राजाजी टाइगर रिजर्व। चलिए उत्तराखंड की बात करते हैं गाइस, तो उत्तराखंड ने क्या किया था, देश का, इंडिया का पहला lichen park in Munsiyari district, Munsiyari district में बनाया था लाइकन पार्क, ये भी आपको पता है। Uttarakhand the first government run inter state chopper service, chopper means helicopter, that connect Dehradun to Garhwal hills. और देख लीजिए Gairsain declare Uttarakhand summer capital, ये सब रिवीजन के पॉइंट हमारे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपने और पॉइंट की, तो ये तो आपको पता ही है, वही है, सेम है। चलो आगे बढ़े गाइस, आगे बढ़े और बात करते हैं organic food processing unit inaugurated in the Uttar Pradesh. तो उत्तर प्रदेश में एक ऑर्गेनिक फूड प्रोसेसिंग यूनिट लगाया जाएगा, उत्तर प्रदेश में लगाया जाएगा, कहां पे लगाया जाएगा वो देख लीजिए यहाँ पे। तो श्रीमती हरसिमरत कौर बादल जो कि union minister for food processing industry हैं, इन्होंने इनॉग्रेशन किया ऑर्गेनिक फूड प्रोसेसिंग यूनिट का, जो कि बाराबंकी उत्तर प्रदेश में बनेगा। बाराबंकी उत्तर प्रदेश, लखनऊ के पास पड़ता है बाराबंकी। तो वहां पर क्या बनेगा, वहां पर फूड प्रोसेसिंग सेंटर एक बनेगा, याद रख लीजिएगा बाराबंकी बनेगा, ये पॉइंट आपको ध्यान देना है, ठीक है। और इस यूनिट का नाम क्या होगा, Messrs organic India private limited, Messrs organic India private limited. बस याद रख लीजिए, यहाँ पे tulsi green tea, sweet lemon tea, lemon ginger green tea, यही सब बनेंगे यहाँ पर, ठीक है, टी बनेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, अबाउट उत्तर प्रदेश की बात कर लें तो उत्तर प्रदेश देखिए यहाँ पे ठीक से स्टैटिक पॉइंट यहाँ पे दिया नहीं है, कोई बात नहीं है, देखिए यहाँ पे पीडीएफ में तो आपको मिल ही जाएगा। तो Uttar Pradesh decided to set up migration commission for the welfare of the migrant labourers, आपको यह भी पता है। UP chief minister Yogi Adityanath launches employment scheme Naveen Rozgar Chhatri Chhatri Yojana for the S C S T student, ये भी आपको पढ़ाया गया है। Uttar Pradesh chief minister Yogi Adityanath inaugurated mission Vriksharopan 2020, कहां पे भाई? तो लखनऊ में कुकरेल फॉरेस्ट है, वहां पर यह लॉन्च किया गया था। इसके अलावा UP government approve Uttar Pradesh startup policy, और इसके लिए 1000 करोड़ रुपए का स्टार्टअप फंड सिडबी के साथ बनाया गया, यह भी आपको पढ़ाया गया। Shimla ji thank you so much. आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं गाइस इंडिया और अंगोला की। यहां पर हम समिट कॉन्फ्रेंस मीटिंग की बात करेंगे। तो इंडिया और अंगोला पहला ज्वाइंट कमीशन मीटिंग को होस्ट करेंगे। India Angola hold first joint commission meeting, ये फर्स्ट है इसीलिए इंपॉर्टेंट है। अंगोला याद रखना है आपको, ठीक है। तो India and Angola held the first joint commission meeting. तो भारत और अंगोला के बीच में पहली संयुक्त आयोग की मीटिंग हुई। इंडिया को रिप्रेजेंट किसने किया? तो इंडिया को रिप्रेजेंट किया हमारे देश के विदेश मंत्री जयशंकर जी ने, और अंगोला को तो वहां के विदेश मंत्री, नाम क्या है, टेटे एंटोनियो, टेटे एंटोनियो वहां के विदेश मंत्री हैं। तो पहली ज्वाइंट कमीशन मीटिंग थी, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है। इंडिया और अंगोला नाम आपको लर्न करना है। अंगोला, अंगोला की कैपिटल लुआंडा है और करेंसी अंगोलन क्वांजा है, ठीक है, याद करना पड़ेगा। चलिए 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 आगे बढ़ते हैं गाइस, और अब बात करते हैं मर्जर एक्विजिशन की। यहां पर हम American private equity firm Silver Lake, Silver Lake कोई नई कंपनी नहीं है, आपने नाम सुना हुआ है। सिल्वर लेक इसके पहले जियो प्लेटफॉर्म पर ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट कर चुकी है। तो सिल्वर लेक जो है वो 7500 करोड़ रुपीस का निवेश कर रही है in Reliance Retail for 1.75% stake. तो रिलायंस कंपनी की अपनी एक वेंचर है, उसके बारे में बात करेंगे। तो सिल्वर लेक 7,500 करोड़ रुपए दे रही है और बदले में 1.75% का स्टेक ले रही है, शेयर ले रही है। देखिए यहां पे तो रिलायंस ने अनाउंसमेंट किया है कि सिल्वर लेक जो है वो 7500 करोड़ रुपए निवेश करेगी रिलायंस रिटेल वेंचर लिमिटेड में, और 1.75% स्टेक जो है वो ले लेगी सिल्वर लेक। मजा आने वाला है गाइस, अमेजन, जियो, मतलब मजा बहुत आएगा अभी ई कॉमर्स में, ठीक।
तो ये पॉइंट आपको ये पढ़ने की जरूरत नहीं है, तो ये सब पॉइंट आप लर्न कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे बढ़ेंगे गाइस और अब बात करते हैं एक्स्ट्रा लाइट की न्यूज नंबर वन। तो international day to protect education from attack 9 September को ऑब्जर्व किया गया, ठीक है। तो international day to protect education from attack, और ये इसलिए इतना इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहला एडिशन है गाइस। सितंबर 9 को ये सेलिब्रेट किया गया, पहला एडिशन है, और यूएन ने इसी साल इसको 29 मई को ये अप्रूव किया था कि ये डे हम मनाएंगे, तो ये डे हम मनाएंगे, ये भी आपको याद रखना है। आगे बढ़े गाइस और अब बात करते हैं न्यूज नंबर टू की। तो केंद्र सरकार ने दावा किया है कि 42 करोड़ गरीबों को बेनिफिट मिला प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना से। ये योजना मार्च में लॉन्च की गई थी ताकि जो हमारे देश में गरीब लोग हैं उनको फ्री में राशन बांटा जाए, और 42 करोड़ पुअर ने इसका पुअर्स ने इसका फायदा उठाया, ये गवर्नमेंट का कहना है। तो according to the central government over 42 crore people poor people have received financial assistance of around 68,000 crore rupees under the Pradhan Mantri Garib Kalyan package. ये तुम्हें याद करना पड़ेगा, ये अमाउंट तुम्हें याद करना पड़ेगा और ये नंबर्स तुम्हें याद करने पड़ेंगे। 42 करोड़ पुअर लोग, अड़सठ हजार करोड़ रुपए खर्च किए इनके ऊपर, ये देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े गाइस और बात करें तो आपको मालूम ही है कि this initiative launch in March aims to provide free food grains and cash to women, poor senior citizen and farmers. आगे बढ़े गाइस और अब बात करते हैं माइनॉरिटी अफेयर्स की। माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्ट्री ने डिसाइड किया है कि हुनर हाट इवेंट जो है वो अक्टूबर में फिर से रिज्यूम कर लिया जाएगा। अक्टूबर में हुनर हाट, हुनर हाट की बात हम कर रहे हैं। तो after a gap of six month the Hunar Haat event is to be restarted from October 9 to 18 at the Prayagraj. ये अब इलाहाबाद में सेलिब्रेट किया जाएगा। लास्ट टाइम ये दिल्ली में हुआ था गाइस, आपको याद होगा नरेंद्र मोदी जी भी अचानक से यहाँ पे चले गए थे, तो काफी ये न्यूज में आ गया था ये हुनर हाट, है ना। तो इस बार ये प्रयागराज में होगा, अक्टूबर में होगा, याद रखिएगा। और the theme of the craft fair would be local to global. ये हुनर हाट की थीम है लोकल टू ग्लोबल, ठीक है, ये सब याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। Karnataka chief minister inaugurated flyover named after the Veer Savarkar ji. तो वीर सावरकर जी, आपको नाम इनके बारे में पता ही है, इनको वीर कहा जाता है हमारे देश में। तो वीर सावरकर जी के नाम पर हमारे देश में कर्नाटका में फ्लाईओवर बनेंगे, बन, बना बन चुका है, नाम दिया गया उसको, ठीक है। तो कर्नाटका, कर्नाटका चीफ मिनिस्टर कौन है? बी एस येदियुरप्पा। इन्होंने वीर सावरकर फ्लाईओवर बेंगलुरु में इसका इनॉग्रेशन किया। ये 400 मीटर लॉन्ग फ्लाईओवर है जो कि मेजर संदीप उन्नी कृष्णन रोड पर यह बनाया गया है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, श्रीलंका की बात करते हैं। Sri Lanka proposes ban on cow cow slaughter. तो श्रीलंका ने गोहत्या पर प्रतिबंध लगा दिया है बिकॉज श्रीलंका में बौद्ध जो बौद्ध लोग हैं उनकी मेजॉरिटी ज़्यादा है, तो इसीलिए श्रीलंका में गांव जो है अब स्लॉटर जो ये होते हैं ना, वो मतलब जहाँ पे कसाई बाड़ा जिसे हम बोलते हैं, वहाँ पर गाय अब नहीं काटी जाएंगी श्रीलंका में, ये बोला गया, ठीक है। चलिए तो गाइज ये था हमारा सीए। और ये क्या देख रहे हैं आप, ये हम बात करेंगे कल होमवर्क की, updation in the priority sector lending.
कौन कौन से अपडेशन नया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, इस पर हम बात करने वाले हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जितना आप जानते हो उतना कमेंट आप करो, जितना मैं आपको पढ़ाऊंगा उतना आपको पढ़ना है, ठीक है। Thank you so much guys, आप लोग आए यहाँ पर। और चाहें तो गाइस आप हमारा एक्सप्रेस वीडियो कोर्स परचेस कर सकते हैं, जिसकी M R P right now twenty four two four double nine है, लेकिन अगर आप लोग NASA 20 कोड लगाएंगे तो आपको इस पर भी 22% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो गाइस अगर आपको हमारा सेशन अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, फीडबैक्स दें अपने, और मेरे क्वेश्चन के आंसर जरूर दिया करें। Thank you so much guys, अपना ख्याल रखिए, आपका दिन मंगलमय हो।